हाय बच्चों, मैं फिर आया हूं आपके सामने। आप देख सकते हो नई क्लास में नए सवाल के साथ। और बच्चों नए सवाल की शुरुआत मैं कहां से करूंगा बच्चों, आप देख सकते हो सवाल नंबर तेरहवां हमारा आज शुरू होने वाला है। तो बच्चों कौन सी प्रश्नावली हमारी चल रही है, प्रश्नावली 7.6। तो सिंपल सी बात है बच्चों, हमारी जो आखिरी क्लास खत्म कहाँ हुई है, सवाल नंबर 12 और प्रश्नावली बच्चों 7.6। तो बच्चों फटाफट सवाल शुरू करते हैं, सवाल नंबर तेरहवां। तो बच्चों आप देखोगे सवाल नंबर हमें तेरहवां जो दे रखा है, सिंपल सी बात है बच्चों, समाकलन है तो समाकलन करना होगा उसका हमें। तो समाकलन बच्चों हमें करना है tan इनवर्स एक्स और dx की वैल्यू निकालनी है हमें। क्लियर। अब बच्चों खंड समाकलन वाला केस है प्रश्नावली 7.6, तो इसका मतलब यहां पर हमें u into we का फॉर्मूला लगाना होगा। आपको बच्चों मैंने क्या हिंट दे रखा है, log, sine inverse, cos inverse, tan inverse जितने भी आते हैं बच्चों फलन, अगर गुणा में है तो आप इसको पहला फलन मानोगे। अब आप यहां देखो बच्चों tan इनवर्स एक्स है dx, चलो हमने पहला मान लिया, दूसरा किसको मान लेंगे, कुछ है नहीं, एक को। आप यहां देखो इस प्रकार से, तो बच्चों ये समाकलन हो गया आपका tan इनवर्स एक्स, तो आप यहां गुणा में लिख दो बच्चों, ठीक है, एक और dx। अब क्लियर होगा आपका ये। तो पहला फलन आपको बताया, हम यहां पर ये लिख के बताते हैं, पहला ये हो गया और दूसरा बच्चों मैंने किसको मान लिया, एक को। तो अब आप फटाफट फॉर्मूला खोल दो, क्या होता है बच्चों फॉर्मूला इसका, पहला फलन tan इनवर्स एक्स, और बच्चों पहला सवाल हम कर रहे हैं आज की क्लास में, तो पूरा आपको डिटेल हम अच्छे से करके बताएंगे। पहला फलन गुणा दूसरे का समाकलन, तो हो जाएगा आपका वन डी एक्स माइनस समाकलन के अंदर बच्चों कितना आता है, पहले का अवकलन मतलब tan इनवर्स एक्स, फिर आपको बताया पूरी पूरी वैल्यू यहां पर आ जाती है समाकलन में एक और dx। ठीक है बच्चों, अब उसके बाद ये पूरा हमें सॉल्व करना है और सॉल्व करने के बाद जो वैल्यू आएगी उसका आपको बताया एक बार समाकलन और होता है। अब आप जरा यहां पर आओ, tan इनवर्स एक्स गुणा बच्चों एक का समाकलन कितना आता है, x, अगर x है x, थीटा है तो थीटा आ जाएगा। तो बच्चों एक dx की वैल्यू हो गई समाकलन से x माइनस समाकलन के अंदर अवकलन किसका करना है मुझे, tan इनवर्स एक्स का, उसकी वैल्यू कितनी आती है बच्चों अवकलन की, एक बटे एक प्लस एक्स स्क्वायर, ये आपका आता है एक बटे एक प्लस का एक्स स्क्वायर। और बच्चों एक का समाकलन आपको पता है कितना आया था आपका, एक्स आया था और dx। तो बच्चों अब पूरी वैल्यू को आप ऐसे लिख दो, x tan inverse x minus का ये आपका आ जाएगा x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर और डी एक्स। चलो अब फाइनल बच्चों मुझे इसका समाकलन करना है, कैसे करें? याद करो बच्चों प्रश्नावली 7.2 जो आपको हम बता चुके हैं, क्या था, कुछ ऐसा मानो जिसका अवकलन यहां पर मौजूद हो बच्चों ऊपर। क्या माने, किस प्रकार माने? हमने एक काम ये कर लिया बच्चों, मानने से पहले दो से ऊपर नीचे गुणा कर दी, यहां भी गुणा कर दी, यहां भी गुणा कर दी। ठीक है बच्चों, अब यहां पर मैं लिखने वाला हूं और जो मानेंगे वो काम यहां पर। ठीक है, तो हमने क्या कर लिया बच्चों, माना वन प्लस एक्स स्क्वायर बच्चों हमने चलो टी मान लिया, आपको पता है टी की जगह आप कुछ मान सकते हो। तो आपको पता है बच्चों दो एक्स डी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहां से डी टी। देखो आप आया नहीं आया, दो एक्स डी एक्स पूरा आ गया किसके बराबर, डी टी के। तो यहां अब बच्चों पूरी वैल्यू कुछ ऐसी आ जाएगी आपकी x tan inverse x minus का एक बटे दो, बाहर वाला तो आपको पता है आना ही आना है, और ये आपका आ जाएगा दो एक्स डी एक्स किसके बराबर है, डी टी के। तो ये हो गया आपका डी टी, और नीचे वाले को आपने क्या माना हुआ है, टी। तो ये बच्चों हो जाएगा डी टी बाय टी। तो अब एक काम ये करते हैं बच्चों, चलो आगे बढ़ लेते हैं। ठीक है, डी टी अपॉन टी कितना आएगा इसका समाकलन, लॉग टी। तो अब इसको लिखेंगे आगे, एक्स टेन इनवर्स एक्स तो है ही आपको पता है, और देखो माइनस का एक बटे दो, माइनस का एक बटे दो, और ये आपको पता है लॉग टी हो गया बच्चों, समाकलन पूरा हो चुका है, प्लस का सी आप लगाओगे, और आखिरी में क्या होने वाला है, आखिरी में बच्चों क्या होगा, जो आपने माना है उसकी आप वैल्यू को यहां पर रख दोगे। तो आपने टी को क्या माना हुआ है, आप देखोगे वन प्लस का एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया वन प्लस का एक्स स्क्वायर प्लस का सी। सवाल आपका यही समाप्त होता है। और सवाल बच्चों कौन सा, तेरहवां। अब बढ़ते हैं बच्चों चौदह सवाल पर। चौदह सवाल आपका एक्स, आप देख सकते हो लॉग एक्स का होल स्क्वायर। तो बच्चों इसको यही कर लेते हैं, चलो थोड़ा बहुत समाकलन है बच्चों। अब x आपने देखा होगा लॉग एक्स का होल स्क्वायर और dx। चलो बच्चों अब समाकलन करना है इसका, क्या तरीका, लॉग आ रहा है तुरंत क्या मान लोगे इसका पहला फलन। तो बच्चों लॉग एक्स को आपने मान लिया पहला, और ये हो गया आपका दूसरा। अब बच्चों काम करेंगे थोड़ा सा शॉर्टकट, आपको पता है पहला फलन बच्चों कितना है यहां पर, लॉग एक्स का होल स्क्वायर। पहला फलन, दूसरे का क्या आता है बच्चों, समाकलन। अब आप समाकलन को करोगे कि यहां पर थोड़ा सा डायरेक्ट x का समाकलन कितना आएगा बच्चों, एक्स स्क्वायर बटे दो। तो यहां आप क्या लिख दो, एक्स स्क्वायर बटे दो माइनस समाकलन के अंदर यहां बच्चों इसको तो चलो लिख देते हैं d अपॉन डी एक्स, क्योंकि इसका मुझे अभी अवकलन करना होगा। लॉग एक्स का होल स्क्वायर गुणा बच्चों आपको पता है समाकलन जो दूसरे की वैल्यू होती है वो यहां पर आती है, तो ये आपका आ जाएगा एक्स स्क्वायर बटे दो और डी एक्स। चलो इसको बच्चों सॉल्व करके लिख दो आप, एक्स स्क्वायर और लॉग एक्स का होल स्क्वायर के नीचे कितना आ जाएगा, दो, एक्स स्क्वायर लॉग एक्स का होल स्क्वायर बटे दो, ये आपका इतना आ गया है। माइनस बच्चों जो आपका यहां पर आ रहा है एक बटे दो, आप उसको यहां लेके आ जाओ। अब क्या होगा, लॉग एक्स के होल स्क्वायर का मुझे अवकलन करना है। बच्चों किससे खुलेगा फॉर्मूला, अवकलन तो आपको अच्छे से पता है, एक्स की घात एन से। तो ये आपका आ जाएगा दो लॉग एक्स, क्योंकि एक्स का काम करेगा यहां पर लॉग एक्स, ठीक। और फॉर्मूला होता है n minus one, तो लॉग एक्स की होल पावर दो माइनस एक, सिंपल सी बात। उसके बाद क्या होता है, जो x के स्थान पर आता है उसका दोबारा करते हैं ना बच्चों अवकलन, तो यहां कितना आ जाएगा गुणा में लॉग एक्स का दोबारा करो अवकलन, तो कितना आना है यहां पर एक बटे एक्स। तो बच्चों पूरी वैल्यू जो आ रही है किसकी, अवकलन की, दो लॉग एक्स गुणा एक बटे एक्स आ गई। ये एक बटे दो बाहर है और यहां गुणा में कितना बचा हुआ है बच्चों, एक्स स्क्वायर और dx। इस दो को आप इस दो से काट दो, बाहर आएगा दो सौ दो आपका यहां पर कट गया। यहां आप देखोगे बच्चों x से एक पावर x की कट जाएगी, तो हम थोड़ा सा काम बच्चों यहां पर कर लेते हैं, ठीक है। ये लाइन वाला एरो हम आपके लिए हमेशा लगाते हैं, बराबर लगा दिया, डैश डैश और डैश डैश, समझ जाओगे कि सवाल चौदहवां ये है, यहां तक पहुंचे, डैश डैश का मतलब ये इसके बराबर है। अब बाकी काम हम करने वाले हैं, चलो यहां पर आओ। ये कितना है आप देखोगे एक्स स्क्वायर लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चों, और नीचे कितना आएगा आप देखोगे दो, ये तो इसकी वैल्यू आ गई जो लिखी हुई है, आप ध्यान से देखना। माइनस का साइन बच्चों, माइनस का साइन, एक बार फिर देखो ये कौन सी वाली लिखी मैंने, ये वाली, माइनस का साइन यहां लगा रहा हूं, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, माइनस का साइन लगा दिया। अब आप यहां देखो जो बचेगा बस बच्चों क्या होगा, x से एक घात कट गई तो यहां आ जाएगा आपका x log x और dx। तो अब क्या मतलब होगा उसका, मुझे एक बार समाकलन और करना है किसका, x और log x का। अब बच्चों log x फिर आ रहा है तो आपको पता है पहला फलन आपका ये दोबारा हो जाएगा और दूसरा आपका x। अब बाकी काम करेंगे अगले पेज में। तो इसको देखो ये कितना आएगा, x square log x का होल स्क्वायर के नीचे आपको बताया दो है और माइनस का साइन वो हमने यहां पर लगा रखा था, x log x करते हैं बच्चों उसका समाकलन। पहला फलन कितना है आपको बताया log x, तो ये हो जाएगा आपका, और बच्चों यहां बड़ा ब्रैकेट लगा दो, log x गुणा, फिर देखो जरा दूसरा फलन x है तो दूसरे का क्या आता है समाकलन, तो यहां हो जाएगा x का समाकलन कितना बच्चों x square बटे दो माइनस समाकलन के अंदर। अब बच्चों का लो डायरेक्ट अवकलन वाला काम, वो मैंने क्यों नहीं किया अभी, क्योंकि वो जो log x का होल स्क्वायर था तो उसको पहले आपको समझाना जरूरी था कि किस प्रकार इसका अवकलन होने वाला है। बच्चों पहला फलन दूसरे का समाकलन माइनस पहले का अवकलन, तो बच्चों log x का अवकलन आपको पता है एक बटे x आता है, और ये दूसरे का समाकलन x का समाकलन कितना आया उसको आप कहां लिख दोगे, यहां पर x square बटे दो और dx, ये हो गया आपका बंद। ठीक है, अब फाइनल देखो क्या आने वाला है, x square log x का होल स्क्वायर के नीचे आपको बताया दो तो आना ही आना है, माइनस का साइन यहां लगा दिया है मैंने, ये कितना आएगा आप देखोगे x square log x के नीचे दो, पहले कंफर्म कर लो, माइनस का log x x square बटे दो, बच्चों माइनस को आप अंदर ही ले आओ तो तभी तो आया था, माइनस माइनस यहां कितने हो जाएगा आपका प्लस। अब यहां आप देखोगे बच्चों एक बटे दो, यहां माइनस माइनस प्लस एक बटे दो यहां आना है, यहां x से x की घात भी कटेगी, तो आप यहां देखोगे पूरी वैल्यू यहां आ गई आपकी x dx। Final minus minus plus, ये माइनस आपका ऐसे था x square log x बटे दो और आपकी वैल्यू इतनी आ गई है। अब आप यहां क्या लिखोगे, x square log x का होल स्क्वायर के नीचे दो आना ही आना है, minus x square log x के नीचे दो। बच्चों देखो ये आ गया, इसको माइनस का एक्स स्क्वायर लॉग एक्स बटे दो और माइनस माइनस प्लस था एक बटे दो आपको बताया यहां आना ही आना है। और बच्चों x का समाकलन आखिरी बार कितना आएगा, एक्स स्क्वायर बटे दो। अब समाकलन और नहीं होना है तो प्लस का हमने सी लगा दिया, दो दूनी चार लिख देना, वो उसका आंसर हो जाएगा। अब आते हैं बच्चों अगले सवाल पर, देखें अगला सवाल क्या है हमारा।
सवाल बच्चों पंद्रहवां आपके सामने है, उसको एक बार पढ़ लें। X square plus one log x, ठीक है, ये है हमारा, इसको करेंगे अलग से। पंद्रहवां सवाल है बच्चों समाकलन में एक्स स्क्वायर प्लस वन और लॉग एक्स डी एक्स, ये सवाल है आपका पंद्रहवां। अब लॉग एक्स आ रहा है, गुणा की बात आ रही है, तुरंत लॉग एक्स को क्या मान लेंगे हम, पहला फलन। तो बच्चों आप देखो लॉग एक्स को आपको पता है पहला माना जाएगा। और बच्चों एक्स स्क्वायर प्लस वन, इस बात को आप नोट करना, चाहे एक्स स्क्वायर प्लस वन आए, एक्स की पावर थ्री प्लस आए, कुछ भी आए, आप दूसरा पूरे को मान लेना एक साथ। तो यहां पर हम क्या करेंगे, देखो बच्चों ये पूरा का पूरा दूसरा मान लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब जरा आगे बढ़ते हैं तो क्या होता है बच्चों फॉर्मूला, पहला फलन लॉग एक्स गुणा दूसरे का समाकलन। बच्चों यहां पर समाकलन, अब मैं आपसे कह रहा हूं समाकलन एक्स स्क्वायर प्लस एक का करना है आपको, इसी का तो करना है। पहला फलन लॉग एक्स हो गया और दूसरा ये समाकलन करना है एक्स स्क्वायर प्लस वन का। कैसे करेंगे, एक्स स्क्वायर का अलग एक का अलग, ऐसे तो होना है। तो यहां देखो बच्चों एक्स स्क्वायर का समाकलन कितना आएगा, एक्स की घात तीन बटे तीन प्लस, ये मैंने प्लस लगा दिया, सिंपल सी बात है। अब बच्चों वन है, वन का समाकलन कितना आता है आपको पता है, एक्स, तो ये हो गया आपका एक्स, क्लियर। पहला फलन दूसरे का समाकलन यहां पर कर दिया अलग अलग, कोई टेंशन नहीं। माइनस बच्चों समाकलन के अंदर क्या होता है, पहले का अवकलन, पहला क्या है आपका लॉग एक्स, तो लॉग एक्स का अवकलन कितना होगा, एक बटे एक्स। और फिर क्या आता है, यहां आता है दूसरे का समाकलन, मतलब पूरी की पूरी बच्चों ये वैल्यू कहां पर आ जाएगी, यहां पर। तो ये आ जाएगा आपका एक्स की घात तीन बटे तीन प्लस का एक्स, आप देख सकते हो। और यहां आपको बताया क्या आता है आखिरी में dx, इस पूरी वैल्यू का हम एक बार समाकलन और करने वाले हैं। तो अब बच्चों ये पूरी वैल्यू कुछ ऐसी आ गई, एक्स की घात तीन बटे तीन प्लस का एक्स आप पहले लिख दो, लॉग एक्स आपने कर दिया यहां पर, माइनस यहां बच्चों मैं एक काम ये करने वाला हूं, पहले एक्स एक बटे एक्स आ रहा है, आपको पता है गुणा में ये थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं इसको। बच्चों इन दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है, आ रहा है एक्स, उसको कॉमन लेके इस वाले एक्स से काट दो, तो आप देखोगे ये कितना आ जाएगा, एक बटे एक्स गुणा दोनों में आपने कॉमन ले लिया एक्स आ रहा है, क्या बचेगा यहां पर एक्स स्क्वायर बटे तीन प्लस का एक और डी एक्स।
क्लियर। ये ऐसी रहा, इसमें इसमें x बाहर आया, x की घात दो बटे तीन प्लस का वन। अब बच्चों क्या हुआ, थोड़ा काम हमारा आसान हो गया, x से आपका x cut गया है, तो अब पूरी वैल्यू क्या आएगी आप देखोगे, x की घात तीन बटे तीन प्लस का x और ये कितना है log x minus, अब जो बचा है बच्चों उसको लिख लो, क्या बचा है यहां पर x square बटे तीन प्लस एक, और यहां कितना आ गया आपका dx। तो आप देख सकते हो या ये भी कह सकते हो बच्चों, यहां पर आपका फाइनल आंसर आने वाला है। देखो कैसे, अब बच्चों माइनस तो बाहर है, कोई टेंशन नहीं, एक्स स्क्वायर बटे तीन प्लस एक समाकलन करना है, कैसे करेंगे आपको बताए, अलग अलग, जैसे मैंने आपको यहां बताया था। तो बच्चों जब ये आएगा माइनस का साइन तो आना आपको पता है आएगा आएगा, जब ब्रेक करेंगे अंदर माइनस का एक बटे तीन मैं अंदर लेके आ गया, तो अब समाकलन किसका होगा आपको बताए, एक्स स्क्वायर का, ठीक। तो ये माइनस का एक बटे तीन एक्स स्क्वायर डी एक्स हो गया। अब आपको बताया माइनस की गुणा प्लस में करेंगे माइनस आएगा, तो आपने यहां माइनस लगा दिया। अब यहां बच्चों एक है तो आप क्या लिख दोगे यहां पर एक और डी एक्स, बस फाइनल स्टेप आपका यहां हो जाएगा। तो अब जरा इसको आगे करें, ये है आपका x की घात तीन बटे तीन प्लस x और यहां कितना है बच्चों log x, check करें पहले, x की घात तीन बटे तीन प्लस x log x, ठीक है बच्चों, माइनस का एक बटे तीन एक्स स्क्वायर का डायरेक्ट कर दो, कितना आएगा बच्चों समाकलन x की घात तीन बटे तीन, तो ये आपका आ जाएगा माइनस का एक बटे तीन तो आना ही आना है, x की घात तीन बटे तीन, ये हो गया कौन सा बच्चों समाकलन, इस वाले का, ये माइनस का एक बटे तीन एक्स की घात तीन बटे तीन, और बच्चों माइनस एक का कितना आता है एक्स, तो ये हो जाएगा आपका माइनस एक्स, समाकलन हो चुका है तो प्लस का सी लगा दिया। फाइनल आंसर जो हम कहते हैं या आपके लिए छोड़ देते हैं थोड़ा काम, तो उसको भी थोड़ा करके बता देते हैं आपको। Log x minus बच्चों x की घात तीन, जैसे मैं आपको कहता हूं कि इसकी गुणा कर लेना, और तीन दिया नौ आप यहां कर दो, जहां भी कुछ ऐसा आता है, माइनस का x plus सी। सवाल कौन सा बच्चों हमारा समाप्त हो गया है, आप देखोगे पंद्रहवां। आगे देखते हैं बच्चों, आगे सवाल यहां मिलना चाहिए, सवाल सोलहवां आपके सामने है, सोलह सत्रह अठारह, ठीक है। चलो तो बच्चों अब सवाल सोलहवां है, देखो क्या दे रखा है, समाकलन e की घात x ब्रैकेट में कितना है बच्चों sine x plus cos x, जैसा आप यहां पर देख सकते हो। ठीक, अब यहां पर बच्चों सवाल सोलहवां मैं करने वाला हूं। अब जो मैं यहां करने वाला हूं बच्चों, आप देख सकते हो यहां पर हल्का सा एक, आप ये भी बोल दो कि मैं ट्रिक लगा रहा हूं, एक उपाय कर रहा हूं सवाल को आसान करने का। सवाल सोलहवां बच्चों विशेष रूप से, तो आपको जो सवाल में बच्चों कुछ ट्रिक आती है, कुछ नयापन आता है, तो आपको अच्छे से प्रैक्टिस उनकी करनी चाहिए, क्योंकि वो थोड़ा सा नयापन होता है। और बाकी जो हम सवाल कर रहे हैं वो तो सवाल आपके सामने हो ही रहे हैं। ठीक है, चलो अब आओ आगे बच्चों, इसका हमें समाकलन करना है। मैंने क्या किया, अब आप यहां देखो, पहले माना कि e की घात x sin x बराबर t। अब आप यहां देखो सवाल कितना ज्यादा आसान हो जाएगा। E की घात x sin x को बच्चों मैंने t मान लिया, क्या हुआ, जैसे कुछ मानते हैं आपको पता है उसका क्या कहते हैं, अवकलन। तो बच्चों उसका अवकलन करेंगे, कैसा करेंगे, u into we करके। तो आप यहां देखो क्या होगा फॉर्मूला, पहला फलन आपको पता है अवकलन में कोई दिक्कत की बात नहीं होती है, किसी को ले लो आप, पहला दूसरा, मैंने पहला ले लिया बच्चों e की घात x को, पहला फलन, दूसरे का क्या आता है अवकलन। तो बच्चों साइन का अवकलन कितना होता है cos x, plus दूसरा फलन कितना है आपका sin x, और पहले का अवकलन पहला कितना है e की घात x, तो उसका अवकलन कितना आएगा बच्चों e की घात x। और आपको पता है जब अवकलन आपका हो जाए तो वहां आप क्या लगाते हो बाहर dx और बराबर dt तो आना ही आना है। ठीक है बच्चों, इतना आ गया। मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, e की घात x को ले रहा हूं कॉमन, आ रहा है कॉमन, क्या बचेगा यहां पर cos x plus का sin x, और बाहर कितना है आप देखोगे dx, और किसके बराबर है बच्चों ये dt के। अब आप देखो इस ट्रिक को लगाते ही क्या फायदा हुआ, जैसे ही मैंने e की घात x sin x को t माना तो बच्चों e की घात x cos x plus sin x dx किसके बराबर आ गए dt के। और आप देखोगे बच्चों ये पूरी की पूरी वैल्यू इसी का तो मुझे समाकलन करना है। देखो समाकलन e की घात x sin x plus cos x बोल दो या cos x plus sin x, क्या दिक्कत आ रही है, देखो पूरा पूरा आ गया। तो इसका मतलब इस पूरे की वैल्यू क्या रख देंगे हम dt, तो ये पूरा कितना आ जाएगा बच्चों, इस पूरे की वैल्यू कितनी हो जाएगी dt। ये फायदा हो गया, कितना बड़ा सवाल आपका दो लाइन में खत्म हो गया। अब आगे, अब आपको पता है यहां dt के आगे कुछ नहीं है, तो आप क्या मान लोगे एक गुणा dt। और आपको पता है हमेशा हम कहते हैं कि एक का नंबर एक का समाकलन कितना होता है, x के सापेक्ष है तो x, t के सापेक्ष है तो t, और किस तरीके से बता रखा आपको मैंने इंट्रो क्लास में, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा आपका बच्चों t। समाकलन हो चुका है तो यहां आप क्या लगा दोगे, प्लस का c। अब जैसे हमने प्लस का c लगाया, t किसको माना था आप उसकी वैल्यू रख दो, कितना है e की घात x और साइन x प्लस सी। बच्चों सवाल आपका सोलहवां यही समाप्त होता है। देखो कितना आसान सवाल बन गया आपके लिए, ठीक है। अब आते हैं बच्चों सवाल सत्रह पर। देखो सत्रह को हम नए पेज से शुरू कर लेते हैं। सवाल है x ई की घात x। सत्रहवां सवाल है बच्चों, आपको दे रखा है x ई की घात x और नीचे देखिए क्या है, वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर। ये है आपका वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर और डी एक्स बराबर। तो बच्चों जो ट्रिक आप ये कह सकते हो, मैं आपको एक हल्का सा हिंट और देना चाहूंगा, सवाल जो सोलहवां मैंने आपको अभी करके बताया है उस ट्रिक के सवाल बच्चों, क्योंकि ये भी आप कह सकते हो कि मेथड बन गया आपका, ये भी आप कह सकते हो बच्चों कि आपका एक मेथड बन गया। अगर आपको लगता है कि हम इसको थोड़ा सा सॉल्व कर रहे हैं, सॉल्व करने के बाद किसी को मैं कुछ मानूं तो पूरी की पूरी वैल्यू अगर आ रही है तो डायरेक्ट सवाल आपका आसान हो जाता है। तो इसी को ट्रिक बोलते हैं। अब आप यहां देखो क्या दे रखा है, x ई की घात x बटे वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर डी एक्स। अगर बच्चों आप सिंपली सोचो, आप सवाल को मैं आपको करा ही रहा हूं वैसे सिंपली सोचो, आप क्या सोचोगे कि यार मैं किसको पहला मानूं किसको दूसरा मानूं, यहाँ तो बहुत सारे आ रहे हैं, x भी आ रहा है, e की घात x भी आ रहा है, ये भी आ रहा है। तो सवाल आप देखो कि कितना कठिन बन जाएगा। अब तरीके से वो सवाल आपका आसान बन जाएगा। कैसे, अब ये देखो, ये बच्चों x e की घात x है तो e की घात x को तो आप वैसे की वैसे ही रहने दो। ये जो x है ना बच्चों, इस x में मैंने काम किया, प्लस वन कर लिया और माइनस का वन। हिंट आपको कहां से मिलेगा कि नीचे क्या आ रहा है, नीचे आप देखो वन प्लस एक्स आ रहा है तो मैंने ऊपर भी वन प्लस एक्स को बना दिया, जो एक नॉर्मल सा हमारा तरीका होता है। और नीचे आपका कितना आ जाएगा, वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, और आपको पता है डी एक्स तो यहां आना ही आना है। अब बच्चों आपको पता है जब मैंने कुछ बनाया है तो उसको ब्रेक करेंगे ना, ब्रेक कर लो आप x प्लस वन के साथ, ये देखो आपको मैं करके बताऊंगा, x प्लस एक के नीचे x प्लस एक का होल स्क्वायर, एक ही तो बात है, x प्लस वन या वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर और माइनस एक के नीचे एक प्लस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है बच्चों, दोनों एक ही बात है, x प्लस वन या वन प्लस एक्स। और आपको पता है इसके बाहर e की पावर x तो आनी ही आनी है। ठीक, इसको मैंने ब्रेक कर दिया अलग अलग। तो अब ये कुछ आप देखोगे इस प्रकार ही आ जाएगा, एक बटे x प्लस वन माइनस एक बटे x plus one का होल स्क्वायर तो यहां पर है ही बच्चों, और e की घात x dx तो यहां पर थोड़ा हम लगाएंगे लगाएंगे वो छूट गया हमारा ये dx बच्चों। क्लियर? क्या किया, x में एक जोड़ा एक घटाया और उसको मैंने सेपरेट करके लिख दिया। अब बच्चों e की घात दोनों के बाहर गुणा में, तो e की घात x की आप गुणा कर दो तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा, आप देखोगे e की घात x बटे x plus one का पावर कितनी है पहले वाले में एक है, और माइनस e की घात x के नीचे ये है आपका x plus one का होल स्क्वायर। और बच्चों आप देखोगे बाहर कितना आना है इसका dx। अब थोड़ा काम हम आपको बताएं यहां करने वाले हैं, ध्यान से देखना, ये यहां खत्म हुआ है एरो का मतलब, फिर कहां देखोगे आप इस तरफ, ठीक, जैसा आपको हमने बता रखा है। तो बच्चों इतना आ गया, ब्रेक कर दिया मैंने, e की पावर x की गुणा कर दी। अब जो मैंने ब्रेक किया है कुछ ना कुछ तो उसका फायदा होगा। फायदा देखो क्या होने वाला है। यहां बच्चों मैंने माना e की घात x बटे x plus one को मैंने t मान लिया बच्चों, क्योंकि ये सवाल सोलहवें की तरह है। अब आप देखो क्या होने वाला है, हमने e की घात x और अपॉन x plus one को क्या मान लिया बच्चों, t मान लिया। अब आपको पता है t मानेंगे तो उसका अवकलन होता है। अब बच्चों इसका अवकलन आप कैसे करोगे, पहला फलन देखो आपको मैं थोड़ा सा और ब्रेक करके बताऊंगा, ऐसा करो आप गुणा, देखो ठीक है, अब एक ही बात है। तो अब पहला फलन मैं ले रहा हूं बच्चों एक बटे एक्स प्लस वन, किसी को ले लो कोई दिक्कत नहीं है। पहला फलन एक बटे एक्स प्लस वन को, दूसरा फलन किसको, ई की घात एक्स को। करो बच्चों क्या होता है अवकलन, पहला फलन x प्लस वन गुणा दूसरे का अवकलन, बच्चों दूसरे का अवकलन कितना आएगा, e की घात x प्लस दूसरा फलन और पहले का अवकलन। बच्चों पहला क्या माना है मैंने, फिर देखो एक बटे एक्स प्लस वन, तो एक बटे एक्स प्लस वन का बच्चों अवकलन कितना आएगा, आप यहां देखो एक बटे एक्स प्लस वन है, इसको मैं ऐसा लिखूं जरा, ये देखो आप, ये है, इसको मैंने लिख दिया x प्लस वन की होल पावर माइनस वन। आपको याद होगा कि जब भी कोई अगर फलन नीचे आ रहा है आप ऊपर ले जाओ, x की घात n का फॉर्मूला खुल जाएगा। तो मैंने क्या किया, एक बटे x प्लस वन को ये लिख दिया x प्लस वन की होल पावर माइनस का वन। तो बच्चों कौन सा फॉर्मूला खुलेगा अवकलन का, x की घात n का। तुलना करो आप, x की जगह x प्लस वन आ रहा है, n की जगह माइनस वन, तो फॉर्मूला क्या होता है, n X की घात x कितना है बच्चों, x plus one, x तो उतना है, उसकी घात n minus one मतलब minus one minus one minus के टू, ये हो गया इसका बच्चों अवकलन। इसको यहां बंद कर लो आप ऐसे, और आपको पता है जैसे ही अवकलन होता है उसके बाहर आता है dx बराबर dt। Clear हो गया? देखो आप एक बटे x plus one, क्योंकि एरो का मतलब ये माना है मैंने, अवकलन करके बता दिया। यहां देखो बच्चों प्लस की गुणा माइनस में करोगे कितना आता है, माइनस का आएगा साइन। X plus one की घात माइनस दो को नीचे लेके आओ तो एक बटे x plus one का स्क्वायर नहीं आ गया। तो आप देखो इस लाइन को मैं आपको अलग से लिख के बताता हूं, पूरी वैल्यू जो आई अब ये आपका है एक बटे x plus one ई की घात x, वही प्लस माइनस का माइनस हो गया था आपका, एक बटे x plus one का स्क्वायर और e की घात x, ये हो गया बंद जो मैंने आपको बताया था dx, यहां इंप्लाइज कर सकते हो बराबर dt। तो अब बच्चों जैसे ही मैंने, अब यहां देखो जैसे ही मैंने e की घात x बटे x plus one को t माना तो वो जो वैल्यू आई है, तो आप मुझे अब चेक करके बताओ कि क्या वो पूरी वैल्यू इसके बराबर है या नहीं है। चेक करते हैं, e की घात x, x plus one, e की घात x, x plus one minus minus e की घात x, x plus one का स्क्वायर, x plus one का स्क्वायर और पूरे के बाहर dx बराबर dt। Clear हो गया? जैसे ही आप कुछ बनाते हो सवाल को, कुछ मानोगे तो पूरी की पूरी वैल्यू बच्चों आपको वहां पर मिल जाती है। तो ये थोड़े ट्रिक वाले सवाल होते हैं। तो हम क्या बोलेंगे यहां से, ये तो बच्चों हमारा सवाल चल ही रहा था पूरा, इसको आपको मैंने बताया वहां से देखना है। तो ये पूरी वैल्यू आपकी क्या बन जाएगी यहां से dt। तो अब क्या लिखोगे आपको बताया, dash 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 dash, समझ गए? डैश डैश का मतलब जो हमें सवाल दे रखा है उसके बराबर चल रहा है। अब आपने यहां लगा दिया समाकलन, पूरी वैल्यू आपको बताया किसके बराबर आ गई, dt के, और dt को आप क्या लिखोगे, वन इंटू dt, one का समाकलन t हुआ प्लस का c यहां लगा दिया, और आखिरी में t आपने किसको माना था वो रख दो, e की घात x upon x plus one, e की घात x upon कितना बच्चों x plus one plus का c। ये आपका सवाल यही समाप्त होता है। तो अब आप जैसे जैसे आप बोलोगे ना तो आपको खुद बच्चों ऐसी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए कि हाँ इस सवाल को हम इस प्रकार से कर सकते हैं आसान बना के। चलो अब देखें किसका नंबर है बच्चों सवाल का, सत्रहवां हो गया है, अठारहवां क्या है, e की घात x one plus sine x। पहले इसको नोट करेंगे इतना, अठारहवां है बच्चों जो दे रखा है e की घात x वन प्लस का साइन x, जैसा आपको पता है, और नीचे क्या दे रखा है वो भी देखते हैं। नीचे है बच्चों वन प्लस का कॉस x, ठीक है, ये है आपका वन प्लस का कॉस x और dx समाकलन। अब बच्चों आप ये भी एक देखो, जैसे जैसे सवाल करोगे हम बार बार कह रहे हैं, अब एक हल्का सा हिंट और लो। सवाल सोलहवें से शुरुआत हुई है इस प्रकार के सवालों की, तो वहां बच्चों उन सवालों में आप देखो e की घात x आ रहा है। सवाल सोलहवां था उसमें e की घात x था, सवाल सत्रहवां जो अभी खत्म किया उसमें e की घात x था, सवाल अठारहवां यहां भी e की घात x। तो आप कह सकते हो कि यहां से एक हिंट मिल सकता है कि e की घात x पर ये हमारे फॉर्मूले काम कर रहे हैं ट्रिक वाले। चलो बच्चों सवाल आपके सामने है, अब मैं क्या कर रहा हूं आप पहले उसको देखो। बच्चों क्या है, one plus sine x one plus cos x. सबसे पहले बच्चों फॉर्मूला खोल देंगे हम, जो फॉर्मूला नॉर्मल से होते हैं, जैसे आपको पता होगा साइन टू ए का formula two sine A cos A, और साइन एक्स का फॉर्मूला बनाना है तो two sine x by two cos x by two, और बच्चों ऐसी formula one plus cos x का हम खोल देंगे। तो शुरुआत क्या से होगी, देखो e की घात x वन प्लस बच्चों साइन एक्स है तो फॉर्मूला खोलेगा two sine x cos x का, ये बाय टू में आ जाएगा, आपको पता है two sine x by two cos x by two, ये हो गया बच्चों बंद। और अब आते हैं कहां, नीचे one plus cos x. One plus cos x किसके बराबर होता है बच्चों, प्लस का साइन आपको याद होगा, two cos square x by two. अब आप बोलोगे एक्स बाई टू क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ एक्स आ रहे हैं तो फॉर्मूला खुलेगा तो बाई टू आ जाएगा, उसका आधा होता है ना, ठीक है। और यहाँ आपको पता है कितना है डी एक्स, तो अब आप यहाँ देखो e की घात x तो यहाँ पर है ही, उसको आप वैसे जान दो बच्चों। जो वैल्यू आ गई अब वन प्लस समथिंग ये जो आप देख सकते हो उसको मैं कर रहा हूं अलग अलग ब्रेक, जैसे मैंने आपको अभी बताया x प्लस वन वाला काम किया था। तो यहाँ बच्चों उसको मैं ब्रेक करूंगा तो थोड़ा बड़ा ब्रैकेट लगा दो आप, कितना आ जाएगा ये एक बटे दो cos square x by two, एक बटे दो cos square x by two, plus का साइन आप यहां लगाओगे, ये कितना आ जाएगा दो sine x by two cos x by two. और बच्चों इस पूरे के नीचे भी कितना आएगा दो Cos square x by two, इसको हम करेंगे यहां पर बच्चों बंद, और आपको बताया डी एक्स तो यहां आना ही आना है। समाकलन ई की घात x। अब बच्चों ये काम ही करो, एक बटे दो, क्लियर है, एक बटे दो अचल राशि है, आने दो उसको। एक बटे कॉस स्क्वायर किसके बराबर होगा, किसका उल्टा होता है, सेक का, तो ये आपका आ जाएगा sec square x by two बच्चों, ठीक है। एक बटे दो ऐसे रहा, एक बटे cos square x by two हो गया आपका sec square x by two, plus का साइन बच्चों, दो को आप यहां दो से काट दो, कटे हैं तो हटा दो आप इसको, कॉस से बच्चों एक पावर कट जाएगी इसकी, नीचे कॉस बचेगा तो साइन अपॉन कॉस कितना होता है आपका टेन, और यहां आपका आ जाएगा एक्स बाई टू और डी एक्स तो यहां बच्चों आना ही आना है, ये क्लियर है। चलो एक लाइन हम और करते हैं, यहां पर क्या करना है, बस ई की घात एक्स को बच्चों अंदर लेके आ जाओ गुणा में पूरे के साथ, तो आप यहां देखोगे कितना आएगा ये एक बटे दो ई की घात एक्स सेक स्क्वायर एक्स बटे दो प्लस का साइन बच्चों, अब ई की घात एक्स यहां आएगा, ई की घात एक्स और टेन एक्स बाई टू और डी एक्स बच्चों, इतना आपका क्लियर हो गया। पहले क्या था, one plus sine x upon one plus cos x था, साइन और कॉस के फॉर्मूले खोल दिए, जैसे वहां बाई टू आएगा, सिंपल सी बात है, और उसको ब्रेक करके ये लाइन आ गई बच्चों। फिर आप हिंट लो, सोलहवां सत्रहवां अठारहवां सवाल क्या होने वाला है बच्चों। अगर मैं थोड़ा आपके लिए अंडरलाइन करना चाहूंगा, ई की घात टेन एक्स बाई टू को मैं क्या मान लूं, देखो टी थीटा अल्फा आपको पता है कुछ मान सकते हैं, तो उस पूरे का अवकलन मैं अभी करने वाला हूं, पूरे का बच्चों अवकलन करोगे तो आप देखोगे पूरी यहां से लेके यहां तक की पूरी वैल्यू आ जाएगी। अब आप देखो कैसे, तो यहां बच्चों मैं किसको मानूंगा, यहां लिखेंगे बराबर का साइन और मानने वाला काम करते हैं यहां पर, माना ई की घात x tan x by two बराबर थीटा। चलो बच्चों मैंने थीटा मान लिया, ठीक। अब यहां इसका अवकलन करो तो बच्चों अवकलन कितना होता है, पहला फलन ई की घात एक्स को मान लिया, टेन एक्स का अवकलन कितना होता है आपको पता है सेक स्क्वायर एक्स, तो ये sec square x by two आ गया। फिर आपको ये तो नॉर्मल सी बात है, टेन एक्स का अवकलन हो गया सेक स्क्वायर एक्स, फिर एक्स की जगह जो आता है उसका दोबारा करते हैं बच्चों। आप देखोगे एक्स की जगह कितना आ रहा है एक्स बाई टू, तो एक्स बाई टू को दोबारा करोगे कितना आएगा अवकलन एक बटे दो। तो पहला फलन दूसरे का अवकलन आ गया। फिर आपको पता है बच्चों कितना आता है, प्लस दूसरा फलन, दूसरा फलन कितना है आपका टेन एक्स बाई टू, और पहला कितना माना हुआ आपने ई की घात एक्स। ये बच्चों पूरा आ गया है। और आपको पता है अवकलन करने के बाद, जैसे आपने अवकलन कर दिया है, ये कर दिया है बाहर, आपको पता है dx बराबर dt। Clear है? ये मैंने ये दो लाइन तभी लगा रखी है, अवकलन पूरा हो गया है। पूरा के बाद बाहर क्या लगाते हो dx बराबर dt। अब चेक करो, e की घात x बटे दो sec square x by two, e की घात x बटे दो sec square x by two plus e की घात x tan x by two d x बराबर डी टी, जो आपको बताया था। तो पूरी वैल्यू बच्चों क्या बन के आ जाएगी यहाँ पर, ये आपका आ जाएगा dt। और आपको बताया dt को क्या लिखते हैं हम, वन डी टी, और बच्चों वन का समाकलन कितना आएगा ये बच्चों, ये dt नहीं, इसको सॉरी, इसको मैं थोड़ा सा वो करूंगा, थीटा है वो मुझे dt ही याद आ रहा था क्योंकि मैं मोस्टली बच्चों टी मानता हूँ ना, इसलिए तो यहाँ थोड़ा सा इसको हटा ही देते हैं। तो आपका आ जाएगा बराबर में ये डी थीटा बच्चों। अच्छा मुझे यहाँ भी सही करना होगा फिर, ये मुझे बच्चों टी का ही याद आ रहा था बार बार, ठीक है ना, डी थीटा। तो ये आपका आ जाएगा समाकलन में कितना, डी थीटा, और डी थीटा को आप क्या लिखोगे, वन इंटू डी थीटा। और जैसा टी का होता है टी स्क्वायर बाय टू, एक का होता है टी के सापेक्ष टी, वैसे एक का थीटा के सापेक्ष थीटा प्लस का सी, और आखिरी में आपको पता है जो आपने माना है ई की घात x tan x by two plus c, इसकी वैल्यू यहां रख दी, प्लस का सी। सवाल आपका यही समाप्त होता है। कौन सा सवाल था बच्चों, देखें सवाल नंबर अठारहवां। अब बढ़ते हैं आगे बच्चों, सवाल नंबर उन्नीसवां आपके सामने शुरू हो चुका है। सवाल नंबर बच्चों उन्नीसवां है, समाकलन करना है e की घात x कितना है बच्चों, एक बटे एक्स माइनस एक बटे, थोड़ा मैं आपके लिए सही कर दूं कि आप समझेंगे कि माइनस है या नहीं है, ये भी होता है, तो लिख दो माइनस का एक बटे एक्स स्क्वायर और डी एक्स। सवाल उन्नीसवां अब ठीक उतर गया। होता है कभी कभार कि मैं माइनस लगा रहा हूं, माइनस की जगह वो डैश बन गया, तो कभी कभार पॉइंट हमारा छूट जाता है, ठीक है। चलो अब आओ बच्चों, उसका समाकलन करना है। आप कह सकते हो इसी टाइप का चौथा सवाल आ गया है, क्यों? इसलिए कह रहा हूं e की घात x यहां पर भी आ रही है, तो कोशिश आपकी वही होगी कि पहले सॉल्व करो, e की घात x को अंदर ले आओ और कुछ देखो कि हाँ मान के अवकलन करने पर पूरा आएगा या नहीं आएगा। देखो तो बच्चों अगर मैंने इसकी गुणा कर दी, e की घात x गुणा एक बटे x माइनस e की घात x गुणा एक बटे एक्स स्क्वायर, ऐसा कर सकते हैं, आपको पता है सिंपल सी बात है। वो हमने e की घात x को अंदर लेके आ गए, वो तो आनी ही आनी है, तभी तो उसकी टेस्टिंग होगी। अब आप यहां देखो, माना e की घात x गुणा एक बटे x बराबर t, ठीक, t या थीटा, सिंपल सी बात है। अब जो t माना है थीटा माना है, अवकलन करेंगे तो आप यहां देखो पहला फलन किसको मान लिया मैंने, e की घात x को, ठीक, पहला फलन गुणा दूसरा कितना है, एक बटे एक्स है। बच्चों एक बटे एक्स का अवकलन कितना होगा, वही तरीका x आएगा, आपको पता है कहां पर, ये मेरे को साइड में बता रहा हूं आपको कि कोई दिक्कत ना हो, x की घात माइनस का एक। अब x की घात n का फॉर्मूला खोल दो तो यहां कितना आएगा आपका पहला फलन दूसरे का अवकलन मतलब माइनस एक, x की घात माइनस दो हो गया अवकलन, प्लस कितना आता है यहां पर फिर दूसरा फलन एक बटे एक्स और e की घात x बच्चों इसका अवकलन कितना होता है, e की घात x। और आपको पता है जैसे आपने अवकलन किया है तो यहां बच्चों मैंने थोड़ा कर्ली ब्रैकेट लगा दिया है, dx बराबर dt पूरा, देखो इसको माना ये पूरा अवकलन के साथ आ गया, कर्ली ब्रैकेट में मैंने लिख दिया dx बराबर dt। तो अब बच्चों जरा इसको थोड़ा सा और सॉल्व करो, ये आपको बताया माइनस का साइन है तो माइनस आगे ले आओ, e की घात x बटे एक्स स्क्वायर यहां हो जाएगा प्लस एक बटे x e की घात x, इसको करो बंद, dx बराबर कितना हो जाएगा आपका dt। Check करें, एक बटे x e की घात x, एक बटे x e की घात x माइनस माइनस e की घात x upon x square d x के साथ किसके बराबर आ गया dt। वही सवाल आपका बन गया देखो, ठीक है ना। तो अब ये पूरा कितना आ जाएगा आपका dt, और dt को हम क्या लिख रहे हैं आपके लिए वन और dt, one का समाकलन हो जाएगा आपका t प्लस का c, और आखिरी में जो आपने t माना है तो कितना हो जाएगा बच्चों e की घात x अपॉन x प्लस का c। सवाल आपका उन्नीसवां बच्चों यही समाप्त होता है। अब आते हैं कहां पर, सवाल नंबर अपने बीस पर। तो बच्चों पहले बीस को नोट कर लेंगे, क्या है वो सवाल नंबर बच्चों बीसवां है, x माइनस तीन अपॉन x minus one है शायद बच्चों, देखें, हाँ, की घात तीन और e की पावर x की घात तीन और इंटू में e की घात x और dx। तो बच्चों यहां भी आप हिंट लो, देखो तो 16, 17, 18, 19 हो चुका है बच्चों, 20वां सवाल e की घात x से कनेक्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर मतलब जो हमने आपको ट्रिक बताई वो आपके सवाल साथ साथ बन सकते हैं। अब यहाँ भी ट्राई करेंगे बच्चों, देखो नीचे क्या आ रहा है, पहले x माइनस वन की घात तीन, ऊपर आ रहा है x minus तीन। तो बच्चों वही कुछ सेपरेट करने के लिए इसको बनाना पड़ेगा ना x minus three को। तो अब क्या लिखोगे, समाकलन बच्चों x minus तीन है, इसको मैं लिख देता हूं x minus one minus दो के नीचे कितना, x minus one की होल घात तीन, ठीक, e की घात x और dx। Clear, तभी तो फॉर्मूला बनेगा बच्चों। अब क्या होगा, x minus one उससे अलग हो जाएगा, तो यहां मैंने आपके लिए ये अंडरलाइन भी कर दिया है। तो अब जब इसको आप अलग करोगे तो कुछ ऐसा तो आएगा, x minus one upon x minus one का होल क्यूब, ठीक, माइनस दो बटे x minus one का कितना बच्चों होल क्यूब, और आप कह सकते हो कि पूरे के बाहर कितना है e की घात x और dx, ये तो आ रहा है पूरे के बाहर e की घात x और dx। अब बच्चों क्या होगा आपको पता है, यहां पर इसको चाहो तो ऐसा कर लो, समाकलन सोल्व करेंगे, e की घात x को अंदर ले आएंगे तो ये आ जाएगा e की घात x गुणा एक बटे x minus one का होल स्क्वायर। बच्चों एक पावर कट गई ना इसकी, माइनस दो बटे x minus one का होल क्यूब। अब आप इसको करोगे यहां पर इस प्रकार से बंद, और ये हो गया dx। अब बच्चों थोड़ा काम आपको पता है मैं कहाँ करता हूं, अगर जगह बची हो तो साइड में, तो ठीक है, ये इतना आ गया, बराबर का मतलब यहां लगा दो डैश डैश कि पूरा सवाल यहां पर है। अब बराबर का मतलब इसके आगे यहां काम होने वाला है, ठीक है। अब बच्चों देखो हमें यहाँ पर कुछ मानने वाला काम, बच्चों देखो यहां थोड़ी जगह कम पड़ जाती है, मानने वाला काम है यहां पर कर रहा हूं, जो साइड में करता हूं ना मैं यहां कर रहा हूं, ठीक है, उसको आप समझ जाना। देखो क्या हुआ, माना e की घात x बटे x minus one का होल स्क्वायर बराबर t। बच्चों क्या मान लिया मैंने, e की घात x, x minus one का होल स्क्वायर t के बराबर, t माना है तो उसका अवकलन होगा, तो बच्चों उसका अवकलन करो कितना आएगा, e की घात x गुणा पहला फलन फिर मैंने किसको मान लिया होगा, e की घात x को। तो बच्चों दूसरा फलन ये तो हुआ एक बटे x माइनस वन का स्क्वायर, कैसे करेंगे अवकलन, वही तरीका, x माइनस वन ऊपर जाएगा तो उसकी घात कितनी हो जाएगी, माइनस के दो, और फॉर्मूला खोल देंगे हम x की घात n का, तो बच्चों आएगा आपका माइनस दो बटे x माइनस वन की घात तीन, क्योंकि ऊपर घात आएगी माइनस तीन, उसको मैं नीचे लेके आ गया। पहला फलन दूसरे का अवकलन बच्चों, फिर प्लस में कितना आता है, दूसरा फलन x माइनस वन का स्क्वायर, और बच्चों e की घात x का कितना होता है अवकलन, e की घात x, ये हो गया ब्रैकेट बंद, पूरा बंद हो गया। अवकलन के बाद आपको पता है यहां आता है dx और बराबर dt, सिंपल से काम है। चेक करें, माइनस दो e की घात x माइनस दो e की घात x, बच्चों यहाँ e की घात x छूट गई है तो आप यहां लगा लो, ठीक है। अब देखो माइनस दो e की घात x बटे x माइनस तीन का क्यूब आ गया, प्लस e की घात x, x माइनस वन का स्क्वायर यहां आ गया, पूरे के बाहर dx है, पूरे के बाहर dx, टोटल वैल्यू फिर बच्चों किसके बराबर आ गई, dt के। तो अब आप कह सकते हो पूरा सवाल ये क्या बन जाएगा आपका dt। पूरा सवाल देखो, आप कह सकते हो पांच छह सवाल बच्चों इसी प्रकार के आ गए, पहचान आप कह सकते हो e की घात x वहां पर आ रही है, तो आपको प्रैक्टिस इन सवालों की इस प्रकार करनी है। तो अब dt को आपको पता है मैं फिर क्या लिख रहा हूं बार बार, वन इंटू डी टी का हो गया t प्लस सी, और आखिरी में जो आपने t माना e की घात x अपॉन x माइनस वन का स्क्वायर प्लस सी। बच्चों सवाल आपका समाप्त हो गया है। कौन सा वाला देखें, सवाल बीसवां, क्लियर। अब आते हैं अपने अगले सवाल पर। अगला सवाल क्या है बच्चों, देखो ई, ई की घात दो एक्स और साइन एक्स, इसको हम अलग से नोट करेंगे। ये बच्चों इक्कीसवां सवाल है, ई की घात दो एक्स और साइन एक्स डी एक्स। एक बार कंफर्म कर लें कि सवाल हमें ठीक ठाक नोट किया है। हाँ बच्चों, ई की घात दो एक्स और साइन एक्स, ठीक। अब मैं जो आपको बताने वाला हूं, आप चाहो तो यहां देख भी सकते हो। अब तक सवालों में हमारे 16 से लेके 20 तक कुछ ऐसा हो रहा था कि ई की घात एक्स आ रही थी, फिर हम उसको ब्रेक कर रहे थे तो पूरा पूरा फॉर्मूला हमारा बन के आ रहा था अवकलन का। यहां बच्चों कोई फायदा नहीं होगा। क्यों? मैं क्या करूंगा, तो मैं ई की घात टू एक्स को साइन एक्स के साथ कैसे मान सकता हूं? जैसे अभी ये फॉर्मूले आ रहे थे, आपको मैं दिखाता हूं फटाफट एक बार। और जैसे ये सवाल था, इसमें एक बच्चों ऑप्शन था कि मैंने इसको ब्रेक कर दिया अलग अलग करके, फिर एक को माना, पूरा पूरा आ रहा है। यहां पर ऐसा कुछ नहीं हो रहा है बच्चों, सिंगल आ रहा है ई की घात साइन के साथ या ई की घात कॉस के साथ आ सकती है। तो अब बच्चों इस पॉइंट को आप कह सकते हो कि फिक्स कर लो अपने दिमाग में। जब भी, जब भी बच्चों, इस सवाल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, इस सवाल की बात, जब भी e की घात x के साथ साइन या कॉस आए तो फॉर्मूला तो खुलना खुलना है u into we का, समाकलन का, पर पहला फलन किसको मानना है, दूसरा किसको मानना है, आप इसको नोट करो बच्चों, ठीक है। पहला फलन बच्चों आप मानोगे हमेशा e वाले को, हमेशा। कब कह रहा हूं मैं, e की घात आए साइन या कॉस, और दूसरा आप मानोगे साइन या कॉस को। तो दूसरा मैंने क्या मान लिया बच्चों, साइन को। कॉस होता तो कॉस को मानता, कुछ भी हो उसको दूसरा मानना है। अब यहां बच्चों इतना हो गया और पूरे को आप मान लोगे आई। जैसा होता है ना कि समाकलन को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, INTEGRATION. तो INTEGRATION का पहला लेटर मैंने मान लिया आई। अब जरा यहां पर आओ आप, आई बराबर, ठीक है, आई बराबर पहला फलन, दूसरा आपके सामने मैंने बता दिया है, ऑलवेज मानना है, ठीक। लगाओ फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, पहला फलन गुणा दूसरे का समाकलन। बच्चों यहां काम करो आप, डायरेक्ट फॉर्मूला आपको सब अच्छे से पता है। साइन का बच्चों क्या होता है समाकलन, माइनस का कॉस एक्स, वो आपने यहां लिख दिया। फिर आता है माइनस समाकलन के अंदर क्या होता है बच्चों, पहले का अवकलन, पहला क्या है e की घात दो एक्स, तो बच्चों e की घात दो एक्स का अवकलन कितना आएगा, e की घात दो एक्स, और आपको पता है जो x के स्थान पर आता है उसका दोबारा करेंगे, तो बच्चों दो एक्स का दोबारा करोगे तो आपको पता है दो आ जाएगा, तो पहले का अवकलन हो चुका है। फिर यहां क्या आता है आपको पता है गुणा में दूसरे का समाकलन, मतलब पूरी की पूरी वैल्यू आपने यहां लिख दी माइनस के कॉस एक्स, और बच्चों जो आया है देखो अवकलन भी मैंने कर दिया डायरेक्ट, या समाकलन भी रख दिया, जो आएगा उस पूरे का एक बार समाकलन। और अब आप यहां देखो क्या क्या बचा बच्चों, यहां आ गया आपका माइनस का कॉस एक्स ई की घात दो एक्स, माइनस का कॉस एक्स, देख सकते हो आप ई की घात दो एक्स, ये तो बचा। अब आप यहां पर आओ, माइनस माइनस ये हो गया बच्चों plus, clear, minus minus plus हो गया। अब आप क्या करोगे, दो अचल राशि है उसको आप आगे ले आओ, तो अब ये कितना आ जाएगा ई की घात दो एक्स और कॉस एक्स डी एक्स। चलो अब आगे बढ़ते हैं, माइनस कॉस एक्स ई की घात दो एक्स बच्चों प्लस दो, अचर राशि है, ई की घात दो एक्स बचा कॉस एक्स। अब आप देख रहे हो, मैंने आपको तभी बताया है, जब भी ई की घात में साइन या कॉस आएगा, पहला ई वाला, दूसरा कॉस। तो अब यहां पर फिर बच्चों देखो वही केस बन गया, वो साइन में था, यहां क्या आ गया, कॉस आ गया। कोई नहीं, ई की घात दो एक्स को आपने माना पहला और कॉस एक्स को क्या मान लिया आपने दूसरा। फिर लगाओ फॉर्मूला, देखो प्लस का दो आने दो, यहां लगा दो बड़ा वाला ब्रैकेट, क्या आएगा बच्चों, देखो पहला फलन ई की घात दो एक्स, क्लियर, दूसरा कितना है कॉस एक्स है, दूसरे का क्या आता है समाकलन, बच्चों कॉस का समाकलन कितना आता है साइन एक्स, तो यहां आ गया आपका साइन एक्स माइनस माइनस समाकलन के अंदर पहले का अवकलन, बच्चों पहला ई की घात दो एक्स है तो इसका अवकलन कितना आ जाएगा दो ई की घात दो एक्स, और दूसरे का समाकलन बच्चों कॉस का समाकलन कितना होता है साइन एक्स, और ये हो गया डी एक्स, इसको आप करो बंद। अब बच्चों पूरी वैल्यू कितनी आ गई माइनस के कॉस एक्स ई की घात दो एक्स। ठीक बच्चों ये काम ही करते हैं, दो पूरे के बाहर है, इसको मैं अंदर लेके आ रहा हूं, तो आ जाएगा आपका प्लस का दो ई की घात दो एक्स साइन एक्स, आप देख सकते हो यही तो आ रहा है, माइनस का कॉस एक्स, ये पूरा वैसे की वैसे रहा, पहला फलन था, और प्लस में दो को मैं अंदर लेके आ रहा हूं, दो ई की घात दो एक्स साइन एक्स, माइनस का बच्चों साइन आएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है, दो दूनी चार, क्योंकि दो अचर राशि है समाकलन के वो बाहर आ जाएगी, माइनस के चार ई की घात दो एक्स और साइन एक्स डी एक्स। तो बच्चों जो आपको मैंने एक तरीका बताया, पहचान बताई, ई में साइन आए, ई में कॉस आए, कुछ भी आए, हमेशा आप ई को मानना पहला, साइन या कॉस को दूसरा। जब आप ऐसा करते हो ना, और जैसे हमने इसको आई माना, जब आप ऐसा करते हो तो बच्चों ये कंफर्म है, कंफर्म है, कुछ आखिरी वाला स्टेप ऐसा बन के आएगा, पूरा आप देखोगे पूरा कुछ ऐसा बन के आ जाएगा कि ये वैल्यू भी यहां पर कहीं पर भी हो सकता है, हो सकता है आखिरी में हो, कि ये वैल्यू भी आपकी आई बन के आ जाएगी, मतलब पूरा सवाल वही लौट के आ जाएगा जो आपने माना था। देखो है नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं, आई माना था मैंने ई की घात दो x sine x d x, e की घात दो एक्स साइन एक्स आ गया। ये पहचान है कि आपका काम एकदम सही है। तुम क्या करेंगे यहां बच्चों, देखो फाइनल माइनस का कॉस एक्स ई की घात दो एक्स, और बच्चों ये दो तो आना ही आना है, इससे कोई मतलब नहीं है, साइन एक्स माइनस का चार, अचल राशि लिख दिया, पूरा अंडरलाइन करके बता दिया है, पूरा किसके बराबर आ रहा है वो आई के। तो ये आप क्या लिख दोगे इसको आई। और बच्चों ये है dash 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 का मतलब ये किसके बराबर है हमारा आई के। क्लियर? आई का मतलब जो मुझे समाकलन हल करना है। तो अब क्या करो, आई आई वाले एक तरफ लेके आ जाओ। देखो बच्चों आई आई वाले कितने आ रहे हैं, माइनस का चार आई इधर आ जाएगा, एक आई पहले से है तो कितने हो जाएंगे बच्चों पांच आई। तो इसलिए आप क्या लिखोगे पांच आई बराबर, बच्चों ये जुड़ के पांच आई आ गया, बाकी जो बचा है वो उसका आंसर हो जाएगा माइनस कॉस एक्स ई की घात दो एक्स माइनस कॉस एक्स और ई की घात कितना है बच्चों दो एक्स। अब आगे आओ, प्लस दो ई की घात दो एक्स साइन एक्स प्लस का दो ई की घात दो एक्स और साइन एक्स। पर बच्चों मुझे आई का मान चाहिए या पांच आई का मान चाहिए? मुझको तो आई चाहिए ना, तो पांच नीचे ले आओ। तो अब क्या लिखोगे, आई बराबर एक बटे पांच, आगे नीचे। बच्चों इसमें कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन भी आप ले सकते हो। क्या आ रहा है इसमें कॉमन, ई की घात दो एक्स, दोनों में कॉमन ले लो, क्या बचेगा माइनस का कॉस एक्स प्लस का दो साइन एक्स बच्चों। और यहां पर आप कह सकते हो ये पांच आई आ गया था, अब तो समाकलन नहीं आ रहा है पांच आई, तो आप यहां पर लगा दो सी। अच्छा राशि आपको पता है क्योंकि यहां पर समाकलन का काम बच्चों खत्म हो गया है, तो आई बराबर एक बटे पांच और यहां आपका आएगा सी बटे पांच, तो आप इसको यहां पर कर सकते हो सी वन। सवाल आपका यही समाप्त हुआ बच्चों, ठीक है। कौन सा था, ये था हमारा बच्चों बीस, ये इक्कीसवां, हाँ हो चुका है बच्चों इक्कीसवां सवाल। बाईसवां अब आपके सामने है, देखो क्या होने वाला है सवाल बच्चों। बाईसवां है, हमें समाकलन करना है। अब साइन इनवर्स दो एक्स के नीचे है वन प्लस एक्स स्क्वायर और डी एक्स का। बच्चों यहां पर सिंपल सी बात आप देखोगे, यहां तो पूरा साइन इनवर्स एक्स आता, कॉस इनवर्स एक्स कोई टेंशन नहीं थी। यहां तो साइन इनवर्स आ तो रहा है, तो बच्चों उसके अंदर पूरा एक नंबर आ रहा है बड़ा सा। और आप ये देख सकते हो, जब मैंने आपको चैप्टर दूसरा करवाया था, आपने वीडियो हमारे देखे होंगे प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के, वहां बच्चों ये कोई फॉर्मूला बनता हुआ नजर आ रहा है अंदर वाला दो x upon one plus x square. किसका होता है बच्चों फॉर्मूला ये साइन टू थीटा का। पर कब, अब पहले आप यहां देखो क्या होने वाला है।
माना कि बच्चों हमने काम कर लिया, x को मान लिया tan थीटा, ठीक, x को क्या मान लिया बच्चों ने, tan theta, tan alpha tan beta कुछ भी मान लो, कोई टेंशन नहीं है। अब आपको पता है कुछ मानते हैं तो उसका अवकलन करते हैं, तो आप यहां देखोगे x का हो गया यहां पर dx और tan का अवकलन कितना होता है बच्चों, sec स्क्वायर थीटा, और ये कितना आ जाएगा आपका d थीटा। क्लियर, ये वैल्यू मैं यहां रखने वाला हूं। अब आप देखो चेंज कहां आ जाएगा, साइन इनवर्स ये हो जाएगा आपका दो tan theta upon one plus tan square theta. बच्चों ये वैल्यू पुटअप हो गई x की। यहां कितना आ रहा है dx, उसकी तो वैल्यू रखी जाएगी, रखो सेक स्क्वायर थीटा और d थीटा। तो अब आप यहां देखो साइन इनवर्स बच्चों, ये मैं इसकी बात कर रहा था, two tan theta upon one plus tan square theta किसके बराबर होता है बच्चों, ये आपका साइन टू थीटा के। आप चाहो तो चेक कर लो, इसका फॉर्मूला आपका आएगा साइन अपॉन कॉस, ये हो गया वन और ये से कटेगा साइन टू थीटा बच्चों। किसकी value tan two theta upon ये आपका two tan theta upon one plus के टेन स्क्वायर थीटा। मैं आपके लिए अंडरलाइन भी कर रहा हूं यहां, और ये पूरा फॉर्मूला साइन टू थीटा, और यहां कितना आ रहा है बच्चों आप देखोगे सेक स्क्वायर थीटा और डी थीटा। आपको पता है साइन इनवर्स साइन आ रहे हैं आपस में कट जाएंगे। यहां कितना आएगा आपका दो थीटा और sec square theta d theta. आपको पता है बच्चों दो अचर राशि है थीटा और sec square theta d theta, ये पूरी वैल्यू आएगी आपकी पूरी, ठीक है बच्चों। Two tan theta upon one plus tan square theta किसके बराबर होता है साइन टू थीटा के, आपने फॉर्मूला लगा दिया, वैल्यू इतनी आ गई। अब बच्चों ये सवाल दो अचर राशि है, ये सवाल आपको याद हुआ आया था समाकलन में, हो सकता है बच्चों पिछली क्लास में आया हो। थीटा सेक स्क्वायर थीटा, अब किसको मानेंगे पहला किसको दूसरा, ये आपको मैं हिंट अच्छे से दे चुका हूं। जब भी x के साथ साइन कॉस टेन आए, पहला x दूसरा साइन कॉस टेन। यहां पर x की जगह आपका आ रहा है थीटा, तो पहला थीटा मानेंगे दूसरा सेक स्क्वायर को। मैं आपको लिख के बताऊंगा, थीटा हो गया आपका पहला और सेक स्क्वायर थीटा दूसरा। तो बच्चों इस बाकी काम करते हैं आगे, कि यहां पर मुझे लग रहा है बच्चों आ नहीं पाएगा, ठीक है, तो दो तो यहां पर है ही।
दो आपका यहां पर है ही। करते हैं बच्चों, पहला था थीटा, तो पहला फलन गुणा दूसरा कितना है सेक स्क्वायर थीटा। बच्चों सेक स्क्वायर थीटा का समाकलन किसके बराबर होता है, टेन के, तो हो गया आपका थीटा और टेन थीटा माइनस समाकलन के अंदर पहला तो ये है ना, इसका अवकलन करोगे आप वन आएगा और ये पूरा का पूरा कितना आ जाएगा आपका टेन थीटा और डी थीटा। ठीक, अब जरा आप आगे बढ़ो, दो थीटा और टेन थीटा बच्चों माइनस का ये पूरा का पूरा बच्चों समाकलन टेन थीटा, मैं इसको लिखूंगा यहां पर डायरेक्ट, आप इसको यहां देखो, जब मैंने बताया था आपको ये सवाल आया था, समाकलन टेन थीटा और डी थीटा बच्चों किसके बराबर मैंने बताया था आपको, लॉग सेक थीटा। क्लियर है? इसका समाकलन मैंने क्या बताया था, समाकलन टेन थीटा का लॉग सेक थीटा। अब बच्चों मैं एक काम ही कर रहा हूं, यहां पर आप देख सकते हो, इस लॉग सेक थीटा को मैंने चेंज कर दिया कॉस में, जो आपको मुझे याद है बच्चों पूरी डिटेल बताई थी मैंने कि पहले टेन को साइन अपॉन कॉस करो पूरा। मैं देखो इसको ऐसा लिख दूं माइनस के लॉग कॉस थीटा, क्योंकि मुझे याद है बच्चों ये आया था मेरा पूरा सॉल्व करने के बाद समाकलन टेन थीटा का माइनस की लॉग कॉस थीटा। तो बच्चों पूरी वैल्यू को मैं रख रहा हूं यहां पर, तो माइनस माइनस ही हो जाएगा प्लस, और ये आपका आ जाएगा लॉग कॉस थीटा बच्चों। फाइनल पूरा करने के बाद, क्योंकि माइनस आना था, माइनस माइनस प्लस हो गया लॉग कॉस थीटा, समाकलन हो चुका है। क्या जोड़ोगे आप यहां पर, प्लस का सी और बराबर बच्चों दो, तो आपको पता है आना ही आना है। किसकी वैल्यू आपको रखनी होगी अब, जो आपकी वैल्यू थीटा की आ रही थी। देखो बच्चों x बराबर टेन थीटा है, थीटा कितना आ जाएगा आपका टेन इनवर्स एक्स, ये हो जाएगा आपका tan inverse x. Tan theta किसके बराबर है बच्चों, आप देखोगे टेन थीटा एक्स के, तो ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस लॉग, बच्चों कॉस आ रहा है कॉस थीटा, उसकी तो वैल्यू निकालनी होगी हमें, तो कॉस थीटा आप देखो ऐसा निकलेगा बच्चों, कॉस थीटा आपको बताया होता है एक बटे सेक थीटा। क्लियर है? कॉस थीटा कितना होता है आपका एक बटे सेक थीटा, और one plus tan square theta कितना होता है बच्चों सेक स्क्वायर, तो आप यहां लिखोगे इसको एक बटे root one plus टेन स्क्वायर थीटा, और टेन थीटा की वैल्यू आपको पता है कितनी है बच्चों, यहाँ पर एक्स है, तो ये पूरा आ जाएगा आपका यहाँ पर लॉग में एक बटे रूट वन प्लस का बच्चों टेन स्क्वायर थीटा का मतलब एक्स स्क्वायर, ये आ गया आपका, ये हो गया बंद, प्लस का सी। सवाल आपका बच्चों यही समाप्त हुआ जो सवाल हमारा बाईसवां था। दो आ गया टेन इनवर्स एक्स, ये हो गया आपका एक्स, लॉग में आप ये कहोगे कि एक बटे हमारा पूरा वैल्यू की इतनी आ रही है। अब मैं आता हूं, देखो बच्चों सवाल कौन सा था हमारा, ये बाईसवां। आगे बढ़ते हैं जरा, देखो तेईसवां सवाल क्या है बच्चों, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तेईस और चौबीस में सही उत्तर का चयन कीजिए, मतलब आपका जो सही आंसर आएगा उसको आपको यहाँ पर लिख के बताना है। तो आप देखोगे बच्चों इसका पहला सवाल क्या है तेईसवां, एक्स स्क्वायर ई की घात एक्स की घात तीन और डी एक्स बराबर, इसका समाकलन करना है। अब बच्चों यहां आप हल्का सा हिंट देखो, 7.2 से कनेक्ट सवाल है आपका ये, 7.2 से। आप पूछोगे कैसे, अगर मैं x की घात तीन, आप यहां ध्यान लगाओ x की घात तीन, इसको t मान लो, तो क्या x की घात तीन का अवकलन तीन x की घात दो होता है, तीन x की घात दो। आप यहां देखो फटाफट देखो, तो ये आसान सवाल है बच्चों, मेरा मतलब ये कहने का, माना x की घात तीन बराबर कितना बच्चों t, तो आपको पता है अवकलन करेंगे three x square d x बराबर कितना आएगा डी टी। मैं इसी की तो बात कर रहा था, x की घात तीन का अवकलन कितना होता है तीन एक्स की घात दो। अब आप यहां से x की घात दो और डी एक्स का मान निकालोगे कितना आएगा डी टी बाय थ्री, आएगा नहीं आएगा, आएगा। एक्स स्क्वायर ये रहा, डी एक्स ये रहा, तो इस पूरे की वैल्यू कितनी आ गई डी टी बाय थ्री। तो आप यहां देखोगे एक बटे तीन, अचल राशि बाहर लेके आ गया मैं, एक्स स्क्वायर डी एक्स कितना है डी टी, और बच्चों ये कितना बन जाएगा आपका ई की घात टी और डी टी, एक बटे तीन ई की घात एक्स का समाकलन ई की घात एक्स, तो ये कितना आ जाएगा आपका ई की घात टी और प्लस सी, तो आपको बताया आखिरी में आना ही आना है। और आप क्या करोगे बच्चों, ई की घात टी है, टी की वैल्यू को रख दोगे ई की घात एक्स की घात तीन प्लस सी, ये मैच करो, ये वाला आंसर कहां पर आ रहा है एक बटे तीन ई की घात एक्स की घात तीन, एक बटे तीन ई की घात एक्स की घात तीन। बच्चों आंसर हो गया आपका ए वाला ठीक। तो आप क्या लिखोगे, अतः विकल्प कैपिटल ए क्या है, सही है बच्चों, ठीक है ना। कैपिटल ए वाला विकल्प जो है पहला वाला सही है। अब देखते हैं बच्चों ये क्या है। अगला सवाल इस प्रश्नावली का आखिरी सवाल। और बच्चों आज मैंने तभी कोशिश की कि थोड़ा टाइम हमारा ज्यादा हो जाए, 5-10 मिनट, पर पूरी की पूरी प्रश्नावली हमारी आज की क्लास में समाप्त हो जाए। तो बच्चों ये आखिरी सवाल है इसका, चौबीसवां समाकलन करना है किसका, ई की घात x sec x भी है और ये कितना है बच्चों वन प्लस का टेन एक्स, इसको थोड़ा सा मैं एक्स बनाना चाहूंगा, एक्स और डी एक्स। बच्चों आपको हिंट मिल गया, 16 17 18 19 20 उसी टाइप का सवाल ही बनता हुआ नजर आ रहा है। आप देखो कैसे, पहले आप ई को बच्चों अंदर लेके आओ सेक एक्स के साथ, ई की घात x sec x plus E की घात x sec x और टेन एक्स के बाहर आपको बताया बच्चों डी एक्स तो यहां आना ही आना है। यहां देखो अब मैं क्या करने वाला हूं, माना ई की घात x sec x बराबर थीटा बच्चों, वही केस बन गया, आप कह सकते हो ई की घात x sec x को मैंने थीटा मान लिया, थीटा मानेंगे अवकलन करेंगे, अवकलन करो बच्चों, ई की घात x वही पहला फलन sec x का अवकलन कितना होता है sec x और tan x plus बच्चों दूसरा फलन, दूसरा फलन कितना है आपको बताया यहां पर sec x और पहला फलन कितना है e की घात x, तो ये बच्चों पूरा आपका इतना आ गया है और आपको बताया यहां आता है dx और बराबर dt। चलो चेक करें आया नहीं आया, e की घात x sec x tan x, e की घात x sec x tan x plus e की घात x sec x, पूरा पूरा आ गया। तो पूरी वैल्यू बच्चों ये कितनी आ जाएगी आपकी यहाँ पर देखो बच्चों, फिर ये टी वाला मेरे दिमाग में वही चलता है क्योंकि मैं मोस्टली सवाल में टी मानता हूँ, यहाँ पर आप कर लेना थीटा, ठीक है, ये हो जाएगा आपका डी थीटा। तो अब यहाँ पर देखें तो पूरी वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, ये डी थीटा के बराबर आ गई। और आपको बताया इसको मैं क्या लिखता हूँ, एक और डी थीटा, तो समाकलन हो गया थीटा प्लस का सी, और थीटा कितना है बच्चों आपका ई की घात एक्स और sec x प्लस का सी। ये आंसर देखो कहां पर आ रहा है, ई की घात एक्स sec x, बी वाला बच्चों, ठीक। तो क्या लिखोगे, विकल्प कैपिटल बी क्या है, सही है। बस बच्चों इस पॉइंट के साथ प्रश्नावली आपकी 7.6 यहीं समाप्त होती है। क्लास को भी यहीं समाप्त करेंगे। अब मिलेंगे आपसे नए प्रश्नावली में नई क्लास के साथ।